नमस्कार, मैं हूं अनीता और आप देख रहे हैं Main Bhi Bharat का news bulletin ADIVASI DAILY। हम लेकर आते हैं आदिवासी भारत से जुड़ी बड़ी खबरें, साथ ही एमबीबी पोल में आज बात करेंगे आदिवासी पार्टियों के भविष्य की और जानेंगे गोंड आदिवासी योद्धा komaram bheem के बारे में। तो शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। कुड़मी समाज ने एसटी दर्जा पाने की मांग पर राष्ट्रपति को सौंपा ज्ञापन, आदिवासी सेंगल अभियान ने किया विरोध। उत्तर प्रदेश के चार जिलों में गोंड जनजाति को एसटी दर्जा देने के लिए राज्यसभा में पेश हुआ विधेयक। आंध्र प्रदेश के आदिवासी इलाकों में TB की पकड़, तीन जिलों में दो सौ साठ नए मामले। गुजरात के आदिवासी इलाकों में BJP की पताका लहराने के बाद आदिवासी पार्टियों का भविष्य क्या होगा, क्या कहते हैं लोग। और अब खबरें विस्तार से। कुड़मी जाति की अनुसूचित जनजाति यानी एसटी का दर्जा पाने की मांग तेज हो रही है। जहां एक तरफ इस मांग को लेकर कुड़मी संगठन एकजुट होकर आंदोलन तेज कर रहे हैं, तो वहीं कुछ आदिवासी संगठन इस मांग का विरोध कर रहे हैं। ऐसे ही एक संगठन आदिवासी सेंगल अभियान ने चेतावनी दी है कि अगर कुड़मी समाज को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया जाता है तो यह आदिवासी अधिकार और पहचान दोनों के लिए ही घातक होगा। दिल्ली में कुड़मी नेताओं के संसद भवन मार्च और आर्थिक नाकेबंदी की चेतावनी के बाद मंगलवार को आदिवासी सेंगल अभियान की बैठक हुई। इसमें कुड़मी आंदोलन के जवाब में आंदोलन की घोषणा की गई। आदिवासी सेंगल अभियान ने तीस जनवरी को राष्ट्रीय रेल रोड चक्का जाम करने का ऐलान किया है। रांची के मोरहाबादी मैदान स्थित गांधी वाटिका में हुई बैठक में ये फैसला किया गया। बैठक की अध्यक्षता करते हुए संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा कि कुड़मी समाज की एसटी सूची में शामिल करने की मांग सामाजिक नहीं राजनीतिक मसला है। दरअसल अनुसूचित जनजाति का दर्जा पाने के लिए तीन राज्यों झारखंड, बंगाल और ओडिशा के कुड़मी संगठनों ने सोमवार को नई दिल्ली में संसद भवन के समक्ष जोरदार प्रदर्शन किया था। प्रमुख दलों के जनप्रतिनिधियों ने इसमें अपनी मौजूदगी दर्ज कराई थी। प्रदर्शन में पश्चिम बंगाल के मंत्री श्रीकांत महतो, ओडिशा के सांसद ममता मोहंता, झारखंड से शैलेंद्र महतो, सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी सहित कई महतो नेता दिल्ली पहुंचे थे। इसके बाद मंगलवार को कुड़मी समाज का एक प्रतिनिधि मंडल सुजाता मोहंता के नेतृत्व में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मिला और उन्हें ज्ञापन सौंपा।
बता दें, आज़ादी के पहले कुर्मी समाज जनजाति वर्ग में शामिल था, लेकिन 6 सितंबर 1950 को केंद्र सरकार द्वारा जारी अनुसूचित जनजाति की सूची से कुर्मी समाज को बाहर कर पिछड़े वर्ग में शामिल कर दिया गया। और इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं आदिवासी सिंगल अभियान संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व लोकसभा सांसद सालखन मुर्मू। सालखन मुर्मू जी, मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि कुर्मी समुदाय के लोगों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल किए जाने की मांग को आप गलत क्यों मानते हैं?
जी।
हमारा कहना है कि कुर्मी महतो जाति के लोग झारखंड, बंगाल, उड़ीसा के कुछ जिलों में हैं और इनका दावा है कि 1931 के पहले वे शेड्यूल ट्राइब लिस्ट में थे, उनको निकाल दिया गया है। तो इस पर हमारा कुर्मी महतो जाति के लोगों से निवेदन है कि वे लोग अपने प्रमाण एविडेंस के साथ हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाकर उसको स्थापित कर सकते हैं और यदि ऐसा करेंगे तो वो खुद पुनर्बहाल हो जाएंगे। हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट तथ्यों के आधार पर उनको फिर से शेड्यूल ट्राइब या जो चाहते हैं वो कर सकते हैं। मगर हमारी जितनी जानकारी है कि ये पहले भी शेड्यूल ट्राइब लिस्ट में नहीं थे, क्योंकि भारत देश आजाद होने के बाद ही शेड्यूल ट्राइब लिस्ट बना है, उसके पहले ऐसा कोई लिस्ट नहीं था। तो दूसरी बात, मैं इसको एक पॉलिटिकल षड्यंत्र मानता हूं, क्योंकि इनको झारखंड की जो मुख्यमंत्री है हेमंत सोरेन साहब जेएमएम से, और बंगाल में ममता बनर्जी टीएमसी से, उड़ीसा से नवीन पटनायक जी बीजेडी से, ये सारे लोग लिख के पहले ही भारत सरकार को दे दिए हैं कि कुर्मी महतो को एसटी बनाया जाए। अर्थात ये वोट बैंक पाने के लिए इनको वोट बैंक का लालच देकर ये अपने पक्ष में इनको भड़का के भटका के एक आंदोलन खड़ा कर रहे हैं, मांग का आंदोलन। तो मैं सालखन मुर्मू दो बार पहले सांसद रह चुका हूं लोकसभा में और अभी आदिवासी सेंगेल अभियान, सेंगेल माने सशक्तिकरण का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं। झारखंड, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, असम में कार्यरत हैं। हम लोगों का चिंता ये है कि किसी भी जाति विशेष को यदि वोट बैंक के लालच और लोभ के लिए कोई पॉलिटिकल पार्टी या कोई सरकार किसी भी जाति को एसटी बना देता है, तो हम जो असली आदिवासी हैं, संताल, मुंडा, उरांव, हो, भूमिज, खड़िया आदि, हमारा भारी नुकसान होगा। और नुकसान ऐसे वैसे नहीं, हमारी अस्तित्व तो खत्म हो जाएगी। क्योंकि आदिवासी कोई भी बनना शुरू करेगा, अभी झारखंड में जैसे कुर्मी के अलावे तेली, बनिया, कुम्हार, ये सारे लोग एसटी बनना चाहते हैं।
जी सालखन मुर्मू जी, क्या आपको नहीं लगता कि अब समय आ गया है कि अनुसूचित जनजाति में किसी समुदाय को शामिल करने के मापदंडों को स्पष्ट रूप से परिभाषित किया जाए, क्योंकि अभी तो कोई ठोस परिभाषा या मापदंड नहीं है और ये विवाद बार-बार उठता है।
जी, मैं भी चाहूंगा इसको एक परिभाषा सेटल किया जाए, लेकिन अभी भी कुछ मानदंड हैं और उसके बहुत सारे गवर्नमेंट के संस्थान हैं, ट्राइबल रिसर्च सेंटर हैं, आप शेड्यूल ट्राइब कमीशन है, डायरेक्टर गवर्नर सॉरी ये जो सेंसस कमिश्नर है, तो इनके पास कुछ आधार हैं मगर वो बहुत स्पष्ट नहीं है। लेकिन हमारा कहना यही है कि जो एक्चुअल ट्राइबल्स हैं उसके उसके क्राइटेरिया हैं कुछ अभी भी वो है। तो जैसे उनकी भाषा संस्कृति है, वो साई नेचर के हैं, वो जंगलों के पास रहते हैं और उनका जीवन पद्धति जो है बिल्कुल नेचर से जुड़ा हुआ है और वो लोग का पर्व त्योहार, सोच, संस्कृति, भाषा संस्कृति आदि बिल्कुल भिन्न है। तो इसके बावजूद भी और स्पष्ट क्राइटेरिया जरूर बनना चाहिए।
जी।
लेकिन मैं, मेरा आरोप यही है कि बहुत जातियां शेड्यूल ट्राइब बनना चाहती हैं आरक्षण के लाभ के लिए और आदिवासियों के जो पिछड़े हैं उनके लाभ को हड़पने के लिए। तो वैसे उद्देश्य के पीछे पॉलिटिकल प्रेशर होता है, पॉलिटिकल वेस्टेड इंटरेस्ट होता है। तो कुर्मी महतो के एसटी बनने के पीछे भी या उनके आंदोलन के पीछे हमारा ऐसा आरोप है।
आपने झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्रियों पर उंगली उठाई है, लेकिन ये आरोप तो केंद्र सरकार पर भी है कि BJP के चुनावी फायदे के लिए कुछ समुदायों को आदिवासी मानकर अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया जा रहा है।
हाँ, यदि ऐसा है तो वो भी गलत है, मैं उसके पक्ष में भी नहीं हूँ। मेरा यही कहना है, भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो या पॉलिटिकल पार्टीज, वो वोट बैंक के लाभ और लालच के लिए एक्चुअल जो असली आदिवासियों का एक प्रकार से तो जेनोसाइड है, कत्लेआम, ऐसा नहीं करना चाहिए। और बेहतर उपाय यही है, इसका बहुत ठोस क्राइटेरिया स्थापित करना चाहिए जो पारदर्शी हो और पॉलिटिकल इंटरेस्ट या वेस्टेड इंटरेस्ट से प्रभावित नहीं हो सके। यही मैं कह सकता हूँ। हम आदिवासी झारखंड में और ये जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे बंगाल में पुरुलिया, बांकुड़ा, मिदनापुर, झाड़ग्राम आदि है, उड़ीसा में मयूरभंज, क्योंझर आदि है, तो इन जिलों में कुर्मी महतो की आबादी है और वो एसटी बन गए तो समझ लीजिए जो ओरिजिनल असली आदिवासी हम लोग हैं, हमारा तो नेस्तानाबूत हो जाएगा, इसलिए हम इसके खिलाफ हैं।
बता दें, हाल ही में केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश की कई जातियों को जनजाति वर्ग में शामिल करने का फैसला लिया है। इसे देखते हुए कुर्मी संगठनों की ये मांग तेज हो गई है। और अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। राज्य के चार जिलों में गोंड समुदाय को अनुसूचित जनजाति यानी एसटी की श्रेणी में डालने के लिए सरकार ने राज्यसभा में एक विधेयक पेश किया है। इसका नाम है संविधान अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश द्वितीय संशोधन बिल 2022। ये चार जिले हैं चंदौली, संत रविदास नगर भदोही, संत कबीर नगर और कुशीनगर। केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री ArjunMunda ने राज्यसभा में ये विधेयक पेश किया। इस बिल का मुख्य उद्देश्य उत्तर प्रदेश के संबंध में संविधान आदेश 1967 और संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 में संशोधन करना है, ताकि UP के चार जिलों में गोंड समुदाय को अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी श्रेणी में डाला जा सके। फिलहाल इन जिलों में गोंड जाति के लोग अनुसूचित जाति में आते हैं। इससे पहले ये बिल 28 मार्च 2022 को लोकसभा में पेश किया गया था। इसे 1 अप्रैल 2022 को लोकसभा से पारित कर दिया गया था। अब ये राज्यसभा में आया है। आपको बता दें, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में गोंड और उससे जुड़ी पांच उपजातियों धुरिया, नायक, ओझा, पठारी और राजगोंड की आबादी पाँच लाख उनहत्तर हजार के करीब है। राज्य के तेरह जिलों के लिए पहले ही ये प्रस्ताव पेश हो चुका है। मंगलवार को चार नए बने जिलों के लिए भी विधेयक पेश किया गया। संसद के शीतकालीन सत्र में UP समेत कुल पांच राज्यों की बारह जातियां और इनसे जुड़ी उपजातियों को एसटी का दर्जा देने के विधेयक पेश किए गए हैं। इसमें हिमाचल प्रदेश में हाटी, छत्तीसगढ़ में बिंझिया, कर्नाटक में बेट्टा कुरुबा और तमिलनाडु में नारीकुरावन और कुरीविक्करन की जनजाति शामिल है। हालांकि वहीं असम की छह जनजातियों को छोड़ दिया गया, जैसे ताई अहोम, मोरन, मटक, चुटिया, कोच राजवंशी और टी ट्राइब यानी चाय बागान में काम करने वाली जनजाति, जिसके बाद पूरे असम में विरोध प्रदर्शन हुए। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा के पुतले जलाए गए। आइए अब जानते हैं कि किसी समुदाय को अनुसूचित जनजातियों की सूची में शामिल करने की प्रक्रिया क्या है। जनजातियों को एसटी की सूची में शामिल करने की प्रक्रिया संबंधित राज्य सरकारों की सिफारिश से शुरू होती है। इसे बाद में जनजातीय मामलों के मंत्रालय को भेजा जाता है, जो समीक्षा करता है। अनुमोदन के लिए भारत के महापंजीयक यानी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को इसे प्रेषित करता है। इसके बाद राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग इसे मंजूरी देता है और फिर कैबिनेट इस पर अपनी मुहर लगाता है। इसके बाद सरकार संसद में बिल लाती है और यहाँ बिल पास होने के बाद राष्ट्रपति की मंजूरी के लिए जाता है।
2023 में कई अहम राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं, जबकि वहीं 2024 में देश में आम चुनाव भी होंगे। ऐसे में आदिवासी समुदायों को एसटी का दर्जा देना BJP का चुनावी दाव भी माना जा रहा है। पार्टी राज्यों और आम चुनाव से पहले 12 जातियों को एसटी का दर्जा देकर इस बड़े वोट बैंक को अपने खाते में जमा कर लेना चाहती है। और अब खबर है आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश के तीन जिलों में 260 नए TB मामलों का पता चला है, लेकिन इसमें चिंता की बात यह है कि ये सारे मामले आदिवासी इलाकों में मिले। दरअसल केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने जनवरी से सितंबर तक विशाखापट्टनम, पूर्वी गोदावरी और पश्चिम गोदावरी जिलों के आदिवासी हिस्सों में एक विशेष TB अभियान चलाया। इस पहल के तहत इन तीन जिलों में लगभग 260 नए TB मामलों का पता चला, जिनमें विशाखापत्तनम में 148, पूर्वी गोदावरी में 50 और पश्चिम गोदावरी में छियासठ मामले शामिल हैं। बता दें, जनजातीय TB पहल, जिसे आश्वासन अभियान नाम दिया गया, जनजातीय कार्य मंत्रालय और स्वास्थ्य मंत्रालय के केंद्रीय TB प्रभाग की एक संयुक्त पहल है। इस पहल को भारत के 174 जनजातीय जिलों में TB के सक्रिय मामलों का पता लगाने के लिए शुरू किया गया। ये अभियान इस वर्ष 7 जनवरी को महाराष्ट्र के नंदुरबार जिले में झंडी दिखाकर शुरू किया गया। इस पहल के तहत अड़सठ हजार उन्नीस गांवों में TB की घर-घर जाकर जांच की गई। मंत्रालय ने साल 2022 में इस आश्वासन अभियान में लगभग 1 करोड़ लोगों की स्क्रीनिंग की, जिसमें तीन लाख बयासी हजार दो सौ इक्यावन लोगों की TB के अनुमानित मामलों के रूप में पहचान की गई। इन मामलों में से दस हजार दो सौ उनचास TB के साथ पाए गए थे और नौ हजार आठ सौ उनचास रोगियों का इलाज शुरू किया जा चुका है। आपको बता दें कि इस साल स्वतंत्रता दिवस के मौके पर 75 और जनजातीय जिलों को आगामी महीनों में ध्यान केंद्रित करने के लिए चुना गया है। इसके लिए 3 स्तरों पर रणनीति बनाई गई है। मसलन समुदाय को एकजुट करके TB से जुड़ा डर दूर करने, जांच और निदान के बुनियादी ढांचे में वृद्धि करके TB सेवाओं में तेजी लाना और सक्रिय मामलों का पता लगाने के साथ ही बीमारी के फैलने को रोकना। देश में TB के लगभग 28 लाख मरीज हैं और हर वर्ष इस बीमारी से देश में करीब 4.2 लाख मरीजों की मौत होती है। अगर आदिवासियों को देखा जाए तो उनमें गैर आदिवासियों की अपेक्षा TB के मरीज 3 गुना ज्यादा हैं। ये आंकड़े डराने वाले हैं, लेकिन सरकार ने इस बीमारी से सबसे ज्यादा खतरे में रहने वाले आदिवासियों को इससे मुक्त करने के लिए कमर कस ली है।
अपने दूसरे सेगमेंट में बारी है Main Bhi Bharat पोल की। सोमवार को हमने Main Bhi Bharat के यूट्यूब चैनल पर एक सवाल किया था। सवाल था कि गुजरात चुनाव में आदिवासी इलाकों में BJP की जीत और आम आदमी पार्टी को मिले समर्थन के बाद आदिवासी विशेष के किसी दल की संभावना कितनी बची है। इस सवाल के जवाब में तिरपन प्रतिशत लोगों ने कहा कि अभी भी संभावना है, जबकि उनतीस प्रतिशत लोगों ने इस संभावना को नकारा है। वहीं आठ प्रतिशत लोगों ने कहा कि कुछ संभावना बाकी है, तो करीब दस प्रतिशत लोगों ने नहीं पता का ऑप्शन चुना। ये तो हुआ पोल का परिणाम, लेकिन हमने ये सवाल पूछा क्यों था? हमने ये सवाल इसलिए पूछा था कि गुजरात चुनाव से पहले कई समाज शास्त्रियों और राजनीति की जानकारी कहने लगे थे कि अब वो समय आ गया है जब आदिवासी जनसंख्या में आधार रखने वाले दल राज्यों की राजनीति में बड़ी भूमिका निभाएंगे। इस सिलसिले में गुजरात की झगड़िया विधानसभा से सात बार विधायक चुने गए छोटू भाई वसावा के नेतृत्व वाली BhartiyaTribalParty की चर्चा काफी ज्यादा थी। इस पार्टी ने दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में गुजरात में दो सीटें जीती थीं। इसके अलावा राजस्थान में भी दो विधानसभा सीटों पर जीत हासिल की थी। BTP के अलावा मध्य प्रदेश में आदिवासी संगठन जयस भी राज्य के अगले साल होने वाले चुनाव में अपने उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रहा है। लेकिन गुजरात के विधानसभा चुनाव के परिणामों से तो ऐसा लगने लगा है कि अब आदिवासी इलाकों में भी BJP का दबदबा बन गया है। BJP ने इस बार गुजरात में आदिवासी बहुल सत्ताईस सीटों में से तेईस सीटों पर जीत हासिल की है, जबकि कांग्रेस दो हज़ार सत्रह की चौदह सीटों की तुलना में इस बार महज तीन सीटें जीत सकी। वहीं BTP यानी BhartiyaTribalParty का खाता भी नहीं खुला। इतना ही नहीं, विधानसभा चुनाव से तुरंत पहले हुए पंचायत के चुनावों में भी पार्टी को बुरी हार का सामना करना पड़ा था। गुजरात के आदिवासियों ने BJP को वोट देकर एक राष्ट्रीय दल में ज्यादा आस्था दिखाई है, जबकि BhartiyaTribalParty के ज्यादातर कार्यकर्ता पार्टी छोड़कर आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए थे। BhartiyaTribalParty के लिए सबसे अफसोस की बात यह है कि उनके सबसे बड़े नेता और सात बार के विधायक छोटू भाई वसावा भी इस बार चुनाव हार गए हैं। BJP के साथ ही आम आदमी पार्टी ने राज्य की राजनीति में नई एंट्री कर आदिवासी बेल्ट में पैर जमाने के लिए कांग्रेस को किनारे कर दिया है। हालांकि आप यहां सिर्फ एक ही सीट जीत सकी। वैसे कहा जाता है कि राजनीति संभावनाओं का खेल है और हमारे पोल में भी यही रुझान देखा गया। इस पोल में भाग लेने वाले लोगों में से आधे से ज्यादा लोग मानते हैं कि BTP या दूसरे आदिवासी दलों के लिए संभावनाएं अभी खत्म नहीं हुई हैं।
आखिर में चलते हैं हमारे तीसरे सेगमेंट में, जहां आज बात करेंगे एक आदिवासी वीर योद्धा की, जिसका नाम है komaram bheem। आदिवासी स्वायत्तता के संघर्ष में komaram bheem का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। komaram bheem गोंड समाज से थे और उनका जन्म संकेपल्ली आदिलाबाद में 1900 ईस्वी में हुआ था। भीम का बचपन बाहरी दुनिया से परे बीता। वर्तमान तेलंगाना पहले निजाम के हैदराबाद राज्य का हिस्सा था। निजाम के शासनकाल के दौरान कई तरह के टैक्स लगाए जाते थे और आदिवासी समाज बड़े पैमाने पर जमींदारों के शोषण और अत्याचार का शिकार था। अपने ऊपर चल रहे इन अत्याचारों के बीच भीम ने निजाम सरकार के खिलाफ बड़े आंदोलन की शुरुआत की और उनकी सेना के खिलाफ गोरिल्ला वारफेयर की तकनीक को अपनाया। जोड़े घाट को अपने संघर्ष का केंद्र बनाते हुए उन्होंने 1928 से 1940 तक गोरिल्ला युद्ध जारी रखा। उन्होंने 12 गांव के आदिवासी युवाओं और आम लोगों को संगठित किया और भूमि अधिकारों के संघर्ष के लिए एक गोरिल्ला सेना का गठन किया। उन्होंने क्षेत्र को एक स्वतंत्र गोंडवाना राज्य घोषित करने की योजना को भी प्रस्तावित किया। निजाम के खिलाफ विद्रोह के दौरान ही komaram bheem ने जल जंगल जमीन का नारा भी दिया। komaram bheem का संघर्ष पूर्ण रूप से आदिवासियों पर हो रहे शोषण और अत्याचार के खिलाफ था। ये संघर्ष जल जंगल जमीन के अधिकार के लिए था। उनके मृत्यु के 72 साल बाद यानी 2012 में भीम की मूर्ति को टैंक बैंड हैदराबाद में स्थापित किया गया। और ये था आज का हमारा news bulletin AdiavsiDaily। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमें मिस कॉल ज़रूर दें। इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही Main Bhi Bharat की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।